तो हेलो गाइस, हम इस वीडियो में जानने वाले हैं कि कैसे प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। जी आपने एकदम सही सुना, प्लांट भी कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। तो क्या आपको बचपन से गलत पढ़ाया जाता है कि प्लांट ऑक्सीजन देते हैं? हम तो यहाँ बता रहे हैं कि प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड देते हैं। तो नमस्कार, हम इस वीडियो में इसी बारे में जानने वाले हैं और मेरा नाम है SAMEER SHRINATH और हम इसमें देखने वाले हैं class10 का टॉपिक RESPIRATION। अगर आप कोई student हैं या फिर आप वर्किंग मेंबर हैं, कोई भी क्लास से हो आप, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये इंफॉर्मेशन आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है। सो हम स्टार्ट करते हैं। Then our first topic is RESPIRATION. You might be thinking what is the meaning of RESPIRATION. So I want to tell you that, uh, the simple definition of RESPIRATION is that, uh, the process by which food breaks down and converted into energy, or the process by which food is converted into energy is known as RESPIRATION. And अगर हम सिंपली बात करें तो RESPIRATION टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट होता है हमारा एक्सटर्नल RESPIRATION। तो बेसिकली ये एक्सटर्नल RESPIRATION क्या होता है? RESPIRATION जो होते हैं दो पार्ट में इसलिए डिवाइड होते हैं क्योंकि एक RESPIRATION होता है जो हमें साफ-साफ दिखता है, आउटर मीन्स आउटर इन्वायरमेंट में हमें वो साफ-साफ ऑब्जर्व किया जा सकता है। एंड जो सेकेंड पार्ट होता है वो होता है cellular RESPIRATION, internal, internal RESPIRATION। And ये जो हमारा, अ, RESPIRATION होता है ये सेल्यूलर लेवल पे होता है। एंड ये जो एक्सटर्नल होता है इसे हम एक और नाम से जानते हैं एंड उसे बोलते हैं breathing. I am not sure about the spelling. So ये जो ब्रीथिंग होता है ये एक RESPIRATION का ही पार्ट है जो कि एक्सटर्नल RESPIRATION में आता है, जिसमें आता है exhalation and inhalation. Exhalation, uh, means, uh, जो भी हम सांस को बाहर की तरफ छोड़ते हैं उसे बोलते हैं exhalation, and, uh, the process of intaking air is known as inhalation. मतलब uh, हवा को अंदर लेते हैं सांस के थ्रू तो उसे बोलते हैं इनहेलेशन, एंड अगर हम मुंह से उसे बाहर फेंक, अ, फेंकें या फिर नाक से उसे बोलते हैं एक्सहेलेशन। तो ये हमारा आ जाता है एक्सटर्नल RESPIRATION के पार्ट में। और ये होता है इंटरनल RESPIRATION। यहाँ से तो ऑक्सीजन हमारे बॉडी के इन-, अंदर इंटर किया इनहेलेशन के थ्रू, एंड जो वो ब्लड हम उस पार्ट को हम, अ, ट्र-, ट्रांसपोर्टेशन वाले पार्ट में पढ़ेंगे, इसमें तो हम बस RESPIRATION के बारे में बात कर रहे हैं। तो ब्लड में जो ऑक्सीजन जाता है वो फिर ब्लड लेके जाता है उसे सेल्स के पास, और सेल वहाँ करते हैं हमारा RESPIRATION का फाइनल काम जो कि होता है C six H twelve and O six को कन्वर्ट करना होता है ओ टू के प्रेजेंट में C O two, H two O and A T P, adenosine triphosphate, and जिसे हम एनर्जी करेंसी के नाम से जानते हैं। So this was a thing that was at the beginning. So हम आगे की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो हम RESPIRATION का तो पार्ट जान गए, इसे हम डिस्कस करेंगे full detail in transportation part, but, uh, we are starting with respiration in plant. तो हम आपको अभी वो आंसर देने जा रहे हैं जिसे मैंने एट द स्टार्टिंग पूछा हुआ था, क्या प्लांट भी CO2 release करते हैं? Yes, they release CO2 as well as O2 as well as H2O, okay, and जो फूड होता है वो तो हमें मिलता ही है। बट ये CO2 वाला क्या कॉन्सेप्ट है? आपने तो ऑक्सीजन को जान, आप ऑक्सीजन को जानते हैं वो कैसे ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू, फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के दौरान ये जो होते हैं ऑक्सीजन रिलीज करते हैं। इसमें क्या होता है, अ, एच टू ओ जाता है, प्लस हमारा कार्बन डाइऑक्साइड जाता है, प्लस हमारा, अ, क्लोरोफिल होता है, and in the present of sunlight. So ये हमारा हो गया एच टू ओ जो कि हमें रूट्स द्वारा आएगा प्लांट में, एंड बहुत बार एटमॉस्फेयर से भी, अ, लीव्स एब्जॉर्ब कर लेती है, एंड सी ओ टू जो कि हमें एटमॉस्फेयर से ही मिलेगा, एंड क्लोरोफिल जो कि हमें प्लांट में होते हैं, ये सनलाइट के प्रेजेंट में फॉर्म करेंगे H two O plus C six H twelve O six and O two जो जाएँगे हमारे एटमॉस्फेयर में। सो ये होता है हमारा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस, एंड इसमें हमारा रिलीज हो रहा है ओ टू, यहाँ सी ओ टू एब्जॉर्ब हो रहा है एंड ओ टू रिलीज हो रहा है। तो 99% लोग बस इसी को जानते हैं कि प्लांट हमारा ऑक्सीजन देता है, बट जो चीज़ लोग नहीं जानते ये होता है प्लांट भी RESPIRATION करता है।
तो प्लांट भी RESPIRATION करता है, तो जहाँ भी RESPIRATION हो लिविंग ऑर्गेनिज्म में, तो वहाँ हमारा CO2 release होगा ही होगा, क्योंकि RESPIRATION एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है जिसमें एनर्जी रिलीज होता है, तो वहाँ कंजप्शन ऑफ O2 होता है। मतलब O2 जब तक जहाँ नहीं रहे वहाँ तो आग या फिर इस टाइप हीट टाइप की चीज़ रिलीज होने की संभावना बहुत कम होती है। बट कोई भी आग जलने के लिए O2 की आवश्यकता होती है। एंड हमारा जो RESPIRATION होता है इसमें O2 का बहुत ज़रूरी योग, योगदान होता है। एंड हम उसमें भी देखेंगे बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे ऑक्सीजन की एब्सेंस में RESPIRATION होता है, उसे हम एनएरोबिक RESPIRATION बोलते हैं। बट ये प्लांट में जो होता है ये एरोबिक RESPIRATION होता है एंड इसमें ऑक्सीजन के प्रेजेंट में प्लांट RESPIRATION करता है एंड CO2 release करता है। तो फिर ऐसा जब प्लांट भी CO2 release करता है, हम भी तो RESPIRATION ही करते हैं कि हमारे बॉडी से CO2 release होता है, तो प्लांट भी CO2 release करता है। लेकिन ऐसा क्यों बोला जाता है कि प्लांट हमें ऑक्सीजन देता है जबकि वो CO2 भी देता है? तो सिंपल सा लॉजिक आप देख सकते हैं। At a day time plant क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है at the present of sunlight. Plant को अगर सनलाइट ना मिले तो वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकता, भले ही उसके पास ये चीज़ें क्यों ना हो, जब तक ये सनलाइट ना आए तब तक फोटोसिंथेसिस नहीं हो सकता है। एंड ये जो RESPIRATION होता है ये दिन और रात जब तक वो प्लांट या कोई ऑर्गेनिज्म जीवित रहता है तब तक वो RESPIRATION करता रहेगा। एंड तो आपने इतना तो अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि प्लांट जो होता है दिन रात RESPIRATION करता है, बट ये जो फोटोसिंथेसिस होता है ये बस डे टाइम पे ही होता है। ये जो फोटोसिंथेसिस होता है बस डे टाइम पे ही होता है। तो जो ऑक्सीजन रिलीज होता है as compare to CO2 ज़्यादा होता है। सपोज उसने टेन ग्राम अगर सपोज टेन ग्राम अगर ऑक्सीजन रिलीज करता है तो इसमें से वो ऑक्सीजन कम से कम दो ग्राम यूज कर लेगा वो खुद के RESPIRATION के लिए। एंड मुश्किल से वन ग्राम और थ्री ग्राम वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेगा। तो इसी इसी कारण से कितना भी हुआ भी हुआ कम से कम एट ग्राम ऑक्सीजन उसने रिलीज तो किया।
वो यूज़ भले ही कर ले, लेकिन वो तो उसी का ऑक्सीजन रिलीज किया हुआ है। एंड जो CO2 होता है as compare to oxygen release बहुत कम होता है एंड ये यूज़ भी बहुत कम करता है। दैट्स वाई हम बोलते हैं कि प्लांट हमें ऑक्सीजन देता है। लेकिन अब आप जान चुके हैं, आगे से आप ऐसा बिल्कुल नहीं बोलने वाले हैं। प्लांट हमें ऑक्सीजन भी देता है बट साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड भी देता है, बट कम कंपेयर टू ऑक्सीजन इसका मात्रा बहुत कम होता है। आपने बहुत बार सुना होगा पीपल का जो पेड़ होता है उसके नीचे रात को कभी नहीं जाना चाहिए। यहाँ पे कोई घोस्ट वाले रीजंस नहीं मैं दूंगा, यहाँ पे बस सिंपल सा साइंस का लॉजिक ये समझिए कि एट नाइट टाइम जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है एकदम से बंद होता है। प्लांट उस समय बस रेस्पिरेशन ही एक प्रोसेस है जो कर रहा होता है। एंड रात को तो आपको नहीं लग रहा है कि सनलाइट प्रेजेंट होगा, फोटोसिंथेसिस एकदम बंद। एंड वो जब रेस्पिरेशन कर रहा होगा तो उस टाइम में क्या रिलीज कर रहा होगा, hope you get that, carbon dioxide. And जहाँ एकदम से एक पेड़ है किसी रीजन में, सपोज इट्स माई पेड़, ग्रीन ग्रीन ट्री, एंड ये जो है पूरे सराउंडिंग में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता जा रहा है। ये चारों तरफ से इसके प्लांट लीव्स जो हैं वो रेस्पिरेशन कर रहे हैं एंड चारों तरफ इसने कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज किया हुआ है। इफ़ uh, हम यहाँ पे अगर जाएं तो हमें क्या होगा, हमारे जो मेंटल जो है ना इस पर बहुत सारा इफेक्ट पड़ेगा। अगर हम डायरेक्ट कार्बन डाइऑक्साइड को इनहेल करें तो ये हमारे लिए ठीक नहीं है। हम तो ऑक्सीजन पे जीने वाले हैं, इसलिए हमें कुछ चक्कर टाइप का या कुछ आएगा जिसे पुराने लोगों ने उसे एक रिलीजन से जोड़ दिया एंड उसे एक डरावना सा नाम दे दिया। And people is the only पेड़ जो होता है सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है। ओके, तो ये बहुत बार पूछा भी जाता है आई थिंक, बट ये उतना इम्पोर्टेंट है नहीं। लेकिन ये जो फोटोसिंथेसिस वाला जो ये जो फार्मूला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड ये जो सेलुलर लेवल वाला है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसे याद कर लें एंड इसे बैलेंस करके आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डाल दें। आपने पढ़ा है balance, how to balance any equation in chemistry first chapter I think, yes in your first chapter. So ये हो गया हमारा प्लांट का रेस्पिरेशन। तो हम आगे बढ़ते हैं, एक्वेटिक एनिमल।
सो तो ये हमारा कैसे RESPIRATION करते हैं। सो, आपने ध्यान दिया होगा कोई भी मछली होती है वो सांस बहुत तेज़ी से लेती है। कोई भी फिश होगी वो B R A A T H breathe faster. ये ब्रेथ क्या होता है आप जानते ही हैं, सांस लेने की प्रक्रिया, इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन, मैंने यहाँ पे ऊपर बताया हुआ था। तो कोई मछली को आप देखेंगे वो बहुत तेज़ी से सांस लेती है बिकॉज वाटर में जो ऑक्सीजन ये जो होता है ये वाटर में सॉल्यूबल नहीं होता है, मतलब कम्प्लीटली सॉल्यूबल नहीं होता है। इसे वाटर में सॉल्यूबल होने के लिए, अ, बहुत ज़्यादा हाई टेम्प, हाई प्रेशर उसको चाहिए होता है। सो इस ये जो अभी हम, मैंने आपको बताया ये आपको नेक्स्ट, अ, नेक्स्ट टॉपिक में ज़रूर काम आएगा, ट्रांसपोर्टेशन वाले पार्ट में। तो आप इसे एकदम से दिमाग में डाल लें कि ऑक्सीजन जो होता है वो, अ, वाटर में पूरी तरह से डिजॉल्व नहीं हो पाता है, इसीलिए हमारे जो ब्लड होते हैं उसमें, अ, हीमोग्लोबिन की ज़रूरत पड़ती है। सो हम उस पार्ट में देखेंगे वो। तो यहाँ पे इस वाले पार्ट से इसका क्या रिलेशन है, कोई भी मछली होती है वो ब्रेथ बहुत तेज़ी से करती है बिकॉज जो ऑक्सीजन उसकी रिक्वायरमेंट है उसे पूरा करने के लिए, अगर वो धीरा करेगी तो ऑक्सीजन उसे जो मात्रा में चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। सपोज ये कोई, अ, टब है, इससे आपको पानी निकालना है, तो आप जितनी तेज़ी से पानी निकालेंगे, और पानी में क्या मिला हुआ है, सपोज उसमें नमक मिला हुआ है, तो आपको नमक चाहिए बस, पानी से आपको कोई लेना देना नहीं है। तो आप जितनी तेज़ी से पानी निकालेंगे उतनी और छानेंगे उतनी तेज़ी से आपको नमक मिलेगा। सो यही हमारा रीज़न है, मछली तेज़ी से सांस लेती है। एंड इस पर बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बन जाते हैं इस पर, एंड सब्जेक्टिव वन मार्क्स का तो चांस है बहुत सारे। So now moving toward another topic, xerophytes. Most of student इसे पहली बार इस चीज़ को सुन रहे हैं। ये एक्स है, X C R O P H Y T S. ये जैरोफाइट्स क्या होता है, ये भी एक टाइप ऑफ RESPIRATION है जो कि किया जाता है डिजर्ट ऑर्गेनिज्म के द्वारा। डिजर्ट जितने भी प्लांट हैं इस टाइप का RESPIRATION करते हैं। तो हालांकि इस प्रोसेस में उतना खास नहीं है, बट ये इंटरेस्टिंग बहुत ज़्यादा है। देखिए होता क्या है, जितने भी प्लांट होते हैं जो कि डिजर्ट एरिया में होते हैं, वो RESPIRATION का प्रोसेस जो होता है उसे रात के टाइम करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे वो कैसे, क्योंकि RESPIRATION के लिए तो हम, अ, day time and night time पूरा करते रहेंगे। सो आप देखिए RESPIRATION के लिए क्या करना पड़ता है, गैस का एक्सचेंज करना पड़ता है। एटमॉस्फेयर से वो CO2 लेंगे मीन्स ओ टू लेंगे एंड सी ओ टू release करेंगे। एंड जो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है, वो खाना जब तक एनर्जी नहीं बनाएंगे वो फिर रहेंगे कैसे? इसके लिए क्या करना होता है, सी ओ टू एटमॉस्फेयर से एब्जॉर्ब करना होता है एंड ओ टू रिलीज करना होता है। ओके, तो ये जो प्रोसेस है इसे रात में क्यों करते हैं ये? ताकि डिजर्ट में होता है बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम हीट होता है एंड वो जैसे अपने स्टोमेटा के पोर्स को खोलेंगे वहाँ से ट्रांसपीरेशन बहुत फास्ट होने लगता है, बिकॉज एट डे टाइम जो, अ, दिन में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है एंड जैसे वो अपने पोर्स खोलेंगे, अ, ट्रांसपीरेशन बहुत तेज़ी से होगा। Transpiration mean the process by which plant loses water, तो ट्रांसपीरेशन बहुत फास्ट होगा। इस कारण को बचाने के लिए वो जितने भी अपने रेस्पिरेशन, फोटोसिंथेसिस टाइप के जो चीज़ें होते हैं, एक्सचेंज ऑफ गैसेज जिन, जिनमें आते हैं, वो रात में करते हैं। तो उनके पास एक अलग सिस्टम होता है जिसमें वो सी ओ टू को रात के टाइम, अ, पूरा अपने सिस्टम पे स्टोर कर लेते हैं। एंड फोटोसिंथेसिस के लिए क्या चाहिए? सनलाइट, जो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो इस सी ओ टू को जो रात में वो स्टोर किए रहेंगे उसी का यूज करके डे टाइम में सन के प्रेजेंट में अपने अंदर ही उसे, अ, कन्वर्ट करते हैं ओ टू में, और C six H twelve, C six H twelve and O six and H two O जो भी होता है हमारा प्रोसेस वो करते हैं, अ, फोटोसिंथेसिस वाला। एंड फिर ये जो ओ टू निकला उसे दिन में तो करते हैं प्रोसेस, फिर उसे अपने अंदर ही स्टोर करके रख लेते हैं एंड फिर जब रात होगा तो इस ओ टू को रिलीज करते हैं। तो होप आप लोग समझ चुके हैं कि जैरोफाइट्स वो, अ, प्लांट होते हैं जो कि डिजर्ट एरिया में पाए जाते हैं एंड जो हमारा फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है या एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है उसे वो रात के टाइम करते हैं। फोटोसिंथेसिस तो दिन में करेंगे, लेकिन गैसेस जो रिलीज होगा या फिर जो एटमॉस्फेयर से लेना होगा वो रात को निकालेंगे या फिर ऑब्जर्व करेंगे। सो होप आप लोग इसे समझ गए होंगे। So guys, this is the written note that we have studied. और आपको लिखना है इसके बारे में लैंग्वेज, तो आप वीडियो को पॉज करके लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सो, ये था हमारा रेस्पिरेशन एंड नेक्स्ट पार्ट में हम कवर करने वाले हैं ट्रांसपोर्टेशन। तो please do like, subscribe and see you in the next video. Till then take care and bye bye.